आज की कहानी दो मेंडग की कहानी है और यह जो कहानी है वो सबको सुनानी है आपको जानके बड़ी खुशी होगी कि खाली आपकी लाइफ में नहीं बट हम सबकी लाइफ में एक ऐसा इंसान होता है जो हमें बहुत मोटिवेट करता है एक या दो ऐसे कई सारे लोग हो सकते ह उससे कई ज़्याधा ऐसे लोग होते हैं जो आपको बस ये बताते का आप ये नहीं कर सकते, आपको ये चीज स्टार्ट करते हो वो 10 कमया गिना देते हैं, ये आप में कमी है या यहाँ पे ये चीज लखेंगे, ये नहीं करना चाहिए, इन शॉर्ट अगर मैं इन इन इन्सानों को इन लोगों को एक एक सिंपल सा वर्ट देना चाहता हूं and that is haters you know they might not be haters but for simplicity let's call them haters and sometimes it is very important not to listen to haters अब ये कहानी है उन दो मेंडकों की तो एक बहुत सारे मेंडक जा रहे थे जंगल में और जंगल में एक खड़ा था अच्छा कासा खड़ा था जिसमें दो मेंडक गिर गए और उन दोनों मेंडकों को बाकि सारे मेंडक बोल रहे थे कि यार अब तेरा बचना मुश्किल ही नहीं नामोमकिन है मतलब somewhat बोल दिया गया था कि यहां से निकलना इंपॉसिबल है और सारे मेंडक यहीं बोलते जा रहे थे बोलते जा रहे थे और फिर क्या हुआ एक मेंडक ने गिवफ कर दिया and that मेंडक Cooperות मर गया और दूसरा मेंडक था वो वो ट्राइ करता रहा करता रहा और उसके बाद बाहर आ गया और आपको पता है छूँ हूआ क्यों हूँ अ시죠 क्यों हूँ क्यों और मेरी अगली कहानी में मैं बात करने वाला हूँ उन दो चुहों के बारे में जो एक बहुत ही सिमिलर परिस्तिती में थे और वो आपको और जाधे इंस्पायर करी अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी तो उसको ज़रूर फैला है Thank you so much Thank you